बच्चों शुरू करते हैं स्टैटिस्टिक्स और यहां पर आपकी बुक में इस चैप्टर का नाम है मेजर सेंट सेंटर टेंडेंसी तो दो तरीके से किसी किसी बुक में स्टैटिस्टिक्स भी है में इन्होंने मेजर सेंटर टेंडेंसी बोला है अर्यांत की बुक में स्टैटिस्टिक्स बोला है यहां पर कुछ बेसिक टर्म्स हैं मैं यह मान के चल रहा हूं कि आपको बिल्कुल भी जानकारी नहीं है तो क्या-क्या नाम यहां पर बार-बार यूज होंगे उनको ही समझ सेंटली बात यह चल रही है कि वाट्सअप आपका डेटा कलेक्ट करके फेस्बुक में चिपका देगा तो लोग क्या कर रहे हैं वाट्सअप को छोड़ रहे हैं और दूसरे प्लैटफॉर्म्स में जा रहे हैं जैसे टेलीग्राम और एक दूसरा कांसा है बड़ा फेमस ह हो गया है अधकल नीले रंग का उसका सिगनल है तो इससे आप समझ सकते हैं कि डेटा भी काफी इंपोर्टन चीज है और डेटा कोई जरूरी नहीं है कि हमेशा नंबर से फर्म में हो वह ऐल्फाबेटिकल भी हो सकता है कोड भी हो सकता है किसी भी लैंग्वेज में हो सकता है लेकिन हां वर्ड में जितने भी डेटा क्लेक्ट किये जाते हैं मोर और लेस ज्यादा तर उनमें से नंबर्स भी होते हैं कई बार ऐसा होता है जैसे हैं बहुत ही सिंपल एक्जामपल हम लोग ले ले कि आपके इस क्लास में टेस्ट हुआ मैथमेटिक्स का हंड्रेड मा लोगोंने और हमने सारे बच्चों के मांक्स लिए जिस भी और में कॉपी इस तलेक्ट की थी उस और में नाम लिख दिये गया उसी और मांक्स लिए जा तो ऐसा देखने में अगर मालीजे की 20-30 बच्चे होंगे तो आराम से किसी भी बच्चे का नाम ऐसे करके ढूंडा जा सकता है लेकिन अगर मालीजे 500 बच्चे होंगे 10,000 बच्चे होंगे ऐसे केस में फिर नाम रोणना मुश्किल होगा तो मैंने क्या बोला कि आप रेंडमली किसी ओर में नाम लिख दीजिए किसी भी ओर में मांक्स लिख दीजिए तो वह हो जाएगा अन गुरूप्ड डेटा ठीक है अब आपका जैसे मालीजे गोल यह है कि किसी बच्चे का नाम है महेश तो महेश का मांक्स आप जानना चाहते हैं तो सबसे आसान तरीका यह होगा कि सारे बच्चों का जो डेटा है मांक्स का उसे एल्फा बेटिकल ओर्डर में रख दिया जाए तो एल्फा बेटिकल ओर्डर होगा तो ए बी सीडी तुरंत आप को चैंगे ज्यादा उपर नहीं देखना है नीचे चलो खूँ तो एम पे हम देखना चाहते हैं तो सबसे ची स्ट्राटेगी होगी कि हम ःफाविटिकल ओर्डर में करें दूसरा चीज यह तो जब आप किसी भी order में अपने data को arrange करते हैं, तो वो बन जाता है grouped data, तो grouped data जो होता है, वो किसी ना किसी definite order में रहता है, ठीक है, अब हम लोगों ने ये क्यों सीखा, जादा तर आप देखेंगे कि हम लोग यहाँ पर statistics अपने ICSC के हिसाथ से जो पढ़ेंगे, वहाँ पर हम लोग numbers ही देखेंगे, और numbers को अलग-अलग तरीके से समझेंगे, mean, median, node ये सारी चीज़ें आएंगी, और हमें increasing order या decreasing order में अपने numbers को arrange करना होगा, तो इसलिए ungrouped data को grouped data में या तो पहले से बना कर question देगा, या फिर हमें बना कर रखना होगा, ठीक है, तो अब इतना लिखिए आप लोग, अब वापस अपने बच्चों के test result पे आते हैं, जैसे 100 marks का paper हुआ था, तो उसमें 10 से लेके 20 तक कुछ बच्चों के marks आएंगे, इंक्लूडेड होती है, अपर लिमिट नॉट इंक्लूडेड होती है, अगर इस तरह पर डिक्टा है, जहां पर 20 repeat हो रहा है, तो अब यहां पर class interval इनको कहते हैं, बताएए lower limit यहां पे क्या होगा, मालनों हम इसकी बात कर रहा है, तो, lower limit क्या होगा, 10 होगा, है न, upper limit क्या होगा, 20, है न, जिस पर टिक लगा इस सिर्फ उसी की बात कर रहा है, ठीक है, lower limit हो गया, upper limit हो गया, इन दोनों को हम लोग मिला कर बोलते हैं जैसे सब की बात करें तो lower limit और upper limit किसके सब heads है class limits के ठीक है तो class limits जो है वो 10, 20, 30, 20, 30, 40 ये सारे क्या है class limits है ठीक है उच्चो अब उसके बाद एक और बात आ जाती जैसे हम लोग 20 में से 10 minus करें तो 10 आता है upper limit minus lower limit फिर 30 में से 20 minus करें तो भी 10 आता है ये करते रहें तो आप दिखेंगे ये हर बाद difference यहाँ पे 10 का ही है तो ये जो difference है इसी difference को क्या कहते है गोलिए वाई इस difference को लोग कहते है class size क्या कहते है class size तो अगर हम लोग class interval पढ़ रहे है तो lower limit अपर limit तो तुरन समझ में आ जाएगा class limits भी ठीकी ठाक है लेकिन class size एक छुपी हुई चीज है जो आप से पूछी जा सकती है कुछ लोग इसको range भी कहते है तो range में क्या होता है एक दूसरी चीज होती ही कि सबसे छोटी से लेके सबसे बड़ी धक ले लेते हैं तो वह रोग रेंज कहलाती है लेकिन अभी शुरुआ की exercise में आपको range की ज़रूरत नहीं पढ़ेगे अब class mark का क्या formula होता है बता सकते हैं आप लोग बुलिये अच्छा कोई idea नहीं चलिए कोई बात नहीं class mark का मतलब होता है lower limit प्लस upper limit divided by 2 समझें तो माली जे की इसकी बात पर ले तो क्या हो जाएगा lower limit वहाँ से 20 है upper limit क्या है 30 है divided by 2 हो जाएगा तो आजाएगा 30, 20, 50, 50 divided by 2 पच्चे ना तो ये इतना बड़ा formula लगाने की ज़रूरत ही नहीं है यार आप लोग तो काफी experienced बच्चे हैं अरे या 10 और 20 के बीच में क्या होगा बुलिए 15 15 20 और 30 के बीच में क्या होगा 25 30 और 40 के बीच में क्या होगा 35 तो ये करना बहुत आसान है अपके पास लेकिन अगर कोई formula पे पूछे तो हम लोग बोलेंगे class mark is the average of lower limit and upper limit ठीक है lower limit बोलते है कुछ लोग lower class limit upper class limit इस तरह भी बोलते हैं लेकिन lower limit upper limit ज्यादा popular नाम है ठीक है तो आपको data तो पहले से ही पता था class interval में class size आपको पता चला फिर class mark का यह बहुत बड़ा सा formula है लेकिन class mark होता क्या है mid point है ना average होता है और यहां पे 10-20 type के number ले रखें कोई बच्चों ऐसी भी class ले सकता है 4 से लेके 11 है ना जहां पे difference कुछ prime number type का हो तो कुछ भी class intervals आप decide का सकते हैं लेकिन इन जेनरल लोग data होता इसलिए है grouping of data की इसलिए जाती है ताकि किसी के सामने data present किया जाए तो वो सामाने आदमी भी हो बहुत जादा statistics की जनकरी ना भी रखता हो तो उसको बात समझ में आ इसलिए normal practice यही है कि class interval जो है वो 10 के multiple में या 5 के multiple में होता है 100 के multiple में हो सकता है कितना ज्यादा पैला हुआ data है इस पार भी डिपेंड करता है तो अभी हम लोग जो जितनी भी statistics पढ़ेंगे यहां पर जो data होगा वो हमेशा आपका class interval ज्यादा तर बराबर होंगे कुछ ऐसे case में आएंगे जहां पर बराबर नहीं होंगे फिर हम उन्हें बराबर करेंगे फिर उससे आगे बनेंगे तो वो सारी चीज़े भी आगे की exercise में आती जाएंगी आभी आप केवल इस अगले कुछ 10-20 मिनट्स में नाम ही सीख लें तो बहुत अच्छा बात होगी अब आजाते हैं थोड़े और नामों में एक नाम आएगा frequency इस चैपसर में आपको frequency बहुत दिखाई देगी जैसे physics में हम लोग पढ़ते हैं frequency का मतलब होता है number of oscillations per unit time या number of oscillations per second आपने देखा होगा frequency की जो unit होती है वो hertz होती है physics की बात पर रहा हूँ मैं और hertz को अगर आप उसमें देखते हैं मतलब MKS जैसा बनाते हैं तो वो पर second होती है second inverse होती है तो जैसे वहाँ पर number of oscillations per second होती है यहां पर number of observations बोलते हैं है यहां पर लेकिन time से कोई लिना देना नहीं है यहां पर बोलते हैं frequency का मतलब होता है number of observations अब इस बात को समझीए जैसे कि आप एक बहुत ही simple data लीजे 5 7 2 1 6 5 3 2 5 4 1 9 ठीक है तो अब यहां पर क्या होगा कि अगर देखा जाए तो 5 जो है वो एक बार दो बार तीम बार आ रहा है तो देखा जाए तो एक बार दो बार आ रहा है तो इस data में सबसे जयादा frequency किसकी है फाइव ठीक है तो अगर हम लोग अब ये देखें के वादल ऐसे लिख दें वैल्यू फ्रीक्वेंसी ठीक है तो वैल्यू है माली जे बाण टो थ्री फोर फाइव ठीक है जे नाइन तक ही जा रहे हम लो तो वन कितने बार है दो बार थ्री कितने बार है देखो ओलो भाई थ्री कितने बार है एक ही बार एक ही बार, 4 कितने बार है, एक ही बार, 5 कितने बार है, टीम बार, 6 कितने बार है, एक बार है, 7 कितने बार है, 0 बार है, तो 0 भी हो सकता है, 8 कितने बार है, 0 बार, 9 कितने बार है, एक बार, ठीक है, रेपेटिशन्स अब आप देखो इनको गिनो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा हो जाएगा क्या एन एन को क्या बोलते हैं टोटल बोलो बाई नंबर ओफ अब्जर्विशन्स ठीक है यह बारा हो गया और दो दो चार इत पांच इच्छे तीन नो दस एक ग्यारा कोई एक रहरा हो है कई एक गंती हो रही है यहां पे बारा आना चाहिए यह यहां गलत गीना होगा मैंने दो दो चार दो छे दो आठ दो दस दो बारा देख लेते हैं वाई वन कितने वार है टू टाइमस टू कितने वार है वन टू टाइमस थी कितने वार ह और फोर कितने बार है वन टाइम फाइव कितने बार है वन टाइम है तो अब जो यहां पे मैंने आपको करके दिखाया यह चीज आपके साथ बहुत बार होगी स्टैटिस्टिक्स में कि आपने यहां मैंने बहुत ही सिंपल चीज होगी इस बच सबकुछ जोड़कर करना है वह फिर सही नहीं आएगा तो यह उसका कारण यह है कि हम लोग ध्यान से नहीं कर पाते हैं या लैक ऑफ प्रैक्टिस है हमारे साथ तो यह ध्यान रखेगा कि हर लिखते जाई है उसको डबल क्रॉस चेक करते जाई है और स्टैटिस्टिक्स का जो भी सवाल आएगा बच्चो इट विल टेक हैं लोट आफ टाइम बहुत टाइम खर्चा होगा आपका इसमें तो इसलिए अगर चॉइस में छोड़ सकते हैं स्टैटिस्टिक्स को तो जर अब देखा गया यहां भी देखा गया और यहां भी देखा गया अब यह जो मैंने बनाया यह अपने आप में एक फ्रिक्वेंसी टेबल है और कैसी टेबल है डिस्क्रीट है या गूप्ड है मतलब ungrouped है या गूप्ड है बताईए frequency देखिए यह वाला डिस्क्रीट है ठीक है और यह वाला grouping करने की कोशिश की गई है लेकिन फिर भी मतलब यहां पर at least यह आउडर है कि यहां पर यह increasing है यहां पे कुछ भी increasing नहीं है तो इसलिए इसे भी ungrouped भी कहा जाएगा और इसे भी ungrouped ही कहा जाएगा यह discrete ही कहा जाएगा अब हम लोग एक दूसरा तरीका अपना है कि भई हम लोग कर ले 0 से लेकर 5 तक और 5 से लेकर 10 तक तब यह बन जाएगा कैसा continuous और अगर एक और तरीका हम लोग अपना है 0 से लेके 5 तक और 6 से लेके 10 तक तब यह बन जाएगा discontinuous ठीक है बच्चों तो आपको type of frequency table भी समझ में आ गई कि कौन सा continuous होता है कौन सा discontinuous क्या discrete होता है discrete और grouped में फरक क्या होता है यह साली बातें आपको समझें आ गई होंगी इस तरह से कोई पूछेगा नहीं कि define discrete frequency tables ऐसा कोई नहीं पूछेगा लेकिन फिर भी नाम आपको पता होंगे तो question solve करने में असानी रहेगी अब continuous और discontinuous के दो और fancy नाम है continuous है क्या exclusive और discontinuous क्या है inclusive इतना बोल्ट में लिखा है अच्छे से लिखिए अगर आपको कोई यार्पारी नहीं थी अगर आप यह सब नाम जानते हैं तो जल्दी जल्दी वीडियो को आगे skip करिए काम की बातों तक पहुचिए अब आते हैं हम लोग cumulative frequency में देखिए cumulative का मतलब होता है additive जैसे की आप एक simple बात समझें कि हर दिन आप समुसे खाते हैं वाली जैं मतलब या आप लोग मेरे जानतर स्टूरेंट बेंगॉली हैं तो रजगुल्ले खाते हैं वाली हर दिन रजगुल्ले खाते हैं तो किसी दिन आपने और हिसाब इस हिसाब से हुआ कि Sunday को आपने एक खाया Monday को आपने एक खाया Tuesday को आपने दो खाया Wednesday को आपने जीरो खाया तो अब हमनों time boundary बना देते हैं ठीक है time boundary है कि Sunday तक कितने खाये एक Monday तक कितने खाये दो Tuesday तक कितने खाये देखें दो कैसे हो गए वन प्लस वन टू अब Tuesday तक कितने खाये वन प्लस वन प्लस टू फोर और Wednesday में भी फोर ही आएंगे लेकिन उसमें यह जीरो इंक्लूडेड होगा फिर Thursday को आ गया Thursday को आप मौका पाके पांच खाली है तो क्या हुआ वन प्लस वन प्लस टू प्लस फाइव यहां पे आपने नाइन खाली है तो इस तरह से क्यूमुलेटिव क्या करता है जहां पे भी boundary हिची होती है उसके पीछे के सारे सिंगल observations को एड कर लेता है ठीक है यह मैंने जो टेबल यहां पर स्टेटिस्टिक्स में cumulative frequency बनाएंगे तो वर्टिकल बनाएंगे अब इसको करने का तरीका क्या है जीरो से लेके 10 तक कितने है तू तो यहां पे cumulative frequency भी तू ही हो जाएगी आप यहां पर आएंगे तो 6 प्लस टू 8 हो जाएगी आप चाहें तो साच्छे 13 दू क्रॉस करिये यानी कि 6 को 2 से जोड़े तो 8 अजाएगा उसी तरह 7 को 8 से जोड़े 15 Minecraft 12 को 15 से जोड़े 27 आप देखिए ये 27 आप ऐसे भी ला सकते है और आप ये सारे जोड़के भी ला सकते हैं जैसे 12, 7, 19, 6, 25, 27 तो ऐसे जोड़ने में क्या होगा कि बहु सारी चीजें जोड़नी पढ़ेंगी और ऐसे जोड़ने में आपको केवल दो ही चीजें जोड़नी पढ़ेंगी अब जैसे यहां क्या लिख दूं बोलिये बोलिये और ये 35 तो ये आपकी क्या हो जाएगी ये हैं फ्रिक्वेंसी और ये वाली हैं क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी अब आप इन सब को जोड़िये 36, 8, 95 और 12, 27, 5, 32, 34, 35 तो यहां में जो 35 टोटल आया वो देखें लास्ट आप गरोरिसount याई फर्स्ट क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी यहां ही बराबर ओती हैं और लास्ट क्यूमिलेटिव फ्रिक्वेंसी जो हैं वो Sum of All frequencies के बराबर होती है, some of all frequencies का आगे आपको एक fancy नाम मिलेगा, sigma f, ठीक है, sigma f को भी आप 35 लिए सकते हैं, तो यहाँ आपका 35 का मतलब यह हुगा, कि 0 से लेके 80 के बीच में कितनी observations है, 35, 0 से लेके 60 के बीच में कितनी observations है, 34, आ रहे यह बात समझ में, तो यह होगी अपना cumulative frequency, अब आता है बहुत ही basic सवाल बच्चों, calculate the mean, median and mode, तो इसी सवाल से हम लोग यह भी समझ जाएंगे कि mean, median, mode में difference क्या होता है, और इसको सबको solve कर लेंगे, उनके formula के बारे में भी जानकारी हो जाएगी, देखिए, ऐसे questions में आपका सबसे पहला job यह होता है कि आप इसे increasing order में arrange कर दे, तो करके increasing order में arrange, सबसे चोटा तो यहाँ पर one, ठीक है, फिर उसके बाद, करने का तरीका क्या होता है, जो लिखते जाओ, उसके नीचे dot लगा दो, cross लगा दो, जो करना है कर दो, लेकिन इसी तरह मार्क कर दो, ठीक है, फिर उसके बाद आजाता है two, और कोई two तो है नहीं, फिर उसके बाद आजाते है three, फिर आजाता है four, फिर आजाता है four, फिर आजाता है five, फिर आजाते है six, फिर आजाते है seven, ठीक है, जो भी तरीका है, आप अपना किसी तरह मार्क कर लिए, और उसके बाद finally, गिन भी लिए, यहाँ पे आप गिनें तो ten observations है, और यहाँ पे भी तीन, कुछे, तीन, नो, एक, दस observations है, तो पहला जवाब आपका क्या हुआ, कि आपने सब कुछ लिख दिया increasing order में, या ascending order में, फिक है, increasing order या ascending order में लिखने के बाद, क्या चीज, एक बार फिर से बोली, हाँ, नहीं बेटा, जब तक class interval ना दिखाई दें, तब तर हम लोग उसे ungroup D गएगे, ठीक है, आचा, तो यह increasing order है, और यहाँ पर, mean अगर निकालना है, तो क्या करेंगे, mean निकालने के लिए, सब को जोड देंगे, और 10 से divide करनेंगे, हमेशा 10 से नहीं divide करते हैं, या number of observations 10 है, इसलिए इसलिए, divide दरना है, यहाँ पर मैं बोलूँगा, sum of observations, observation values मैं बोलूँगा, in fact, और number of observations, एक तरीके से, mean का मतलब कुछ खास नहीं है, mean अपने आप में एक average value है, मतलब average को सारा जो data है, उसके average को हम लोग क्या कहते हैं, mean कहते हैं, average को क्या कहते हैं, mean कहते हैं, अब इसका, एक fancy नाम है, number of observations का sigma f भी बोल सकते हैं, और यह वाला क्या होता है, बताएए, यहाँ पर आपको sigma fi, xi, इस type का लिखा मिलेगा, तो वो जब grouped data करेंगे, तब हम लोग करेंगे, अभी ungrouped data में आप लोग यही याद करिए, ठीक है, mean is equal to average एक तरीके से, तो सब को जोड़िए, 3, 2, 5, 1, 6, 3, 9, 3, 12, 4, 16, 5, 21, 5, 26, 26, 27, 49, 39, चेक कर लीजिए, 39 ही आ रहा है या नहीं, यहाँ से जोड़ें तब भी 39 आना कहिए, 3, 1, 4, 5, 9, 6, 15, 3, 18, 4, 22, 5, 27, 33, 37, 42, 49, number of observations के आने 10, और mean जो आपका आगया, 3.9, ठीक है, तो 3.9 आपका mean हो गया, अब आजाते हैं हम लोग median पे, असली बात यह है कि increasing order का फाइदा आपको median निकालने में ही होगा, mode निकालने में भी थोड़ा सा होगा, ठीक है, तो median के लिए ही increasing order में लिखते हैं, mean के लिए increasing order करने की ज़रूरत नहीं है, आपको खुद ही समझने आ गया होगा, ठीक है, तो mean तो यह हो गया, अब यहीं पे median भी निकाल देता हूँ मैं, median का मतलब होता है, middle observations या central observation, बीच वाली value, तभी तो chapter का नाम है, measures of central tendency, अब यहाँ पर देखो यार, increasing order में देखते हैं, बीच में, अब total 10 है, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो ऐसा नहीं है कि total 10 हैं, तो हम पाच्वी value को answer मग लें, ऐसा बिलकुल नहीं है, देखिए, अगर यहाँ पर देखा जाए कि बीच वाली observation क्या है, तो वो तो आप बताई नहीं पाएंगे, दो, दो, चार, एक, पाँच इस तरफ है, दो, दो, चार, एक, पाँच इस तरफ है, बीच वाली observation तो खाली जगर पर है, है ना, तो इसलिए, जब number of observations even होंगे, number of observations जैसे इस case में even है, तब हम लोग क्या करेंगे, बीच वाली ये दो values का average ले ले लेंगे, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, average of two central values, ठीक है, अब इसका एक बढ़िया formula भी होता है, one by two, बोलिये भाई, बोलिये, बोलिये, ये आजाएगा, n by two, और n by two plus one, n by twoth observation, observation मैं नीचे लिख रहा हूं बच्चों, वैसे बगल में लिखना थे गए, जगा की कमी की वज़े से, प्लस, n by two plus oneth observation, ये हो जाता है आपका, average of two central values, average क्यों लिया, क्योंकि या टोटल two से डिवाइड भी तो कर रहे हैं हम लोग, तो three और four का average क्या हो जाएगा, three और four के बीच में क्या जाएगा, शाड़े तीन आ जाएगा, अगर आपको पूरा लिखके ही करना है, तो three plus four divided by two, ये ही तो लिखना होगा है यहाँ पे, चार, तीन, साथ, साथ बटे दो, seven divided by two is equal to three point five, सही है ना, तो three point five आपका इस question का median हो गया, और सबसे आसान होटा है बच्चों मोड निकालना, मोड निकालना बिल्कुल मतलब हसी खेलना है समझ लीजिए, और आता भी होगा आपको, आपके junior classes में पढ़ा दिया है, लेकिन मैं सब कुछ बता रहा हूँ, तो मोड भी बता दिया जाए, मोड का मतलब होता है कौनसी value सबसे ज़्यादा बार अकर कर रही है, the observation which has most number of frequency, the observation which has the highest frequency, ठीक है, या ऐसी value जो बार बार आ रही है या सबसे ज़्यादा बार आ रही है, तो अब देखिए सबसे ज़्यादा बार कौनसा आ रहा है, एक, दो, तीन, कितने बार आ रहा है, तो अब यहाँ पर कौनसा तीन लिया जाए, यह थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, जैसे मालेगे यहाँ पर अगर थ्री, चार बार होता, तब ज़्यादा समझ में आएगा है न, तो अब आप बताईए, मोड फोर होगा या थ्री होगा, थ्री होगा, वेरी गूड, जो observation रिपीट हो रही है, वो खुद ही चलकर मोड बन जाएगी, ठीक है, तो यह यहाँ लकना है तेन और न अगर चार बार भी होता, तब भी मोड हमारा थीन ही होता, ठीक है, तो अब लोग ने मोड भी समझ लिए, तो मोड का सीधे अंसरी रिखना होता है, में ञुकुलेट दरना होता है, मीडियन बीच वाला र esfmi यह जाए इक अगर बात अच्ग हैा, तसBooks को अगर number of observations odd होंगी, यह formula किसके लिए था, even के लिए था, अगर number of observations odd होंगी तब क्या होगा, तब हमें calculate करना ज्यादा आसान होगा, जैसे माली दें, यहाँ पे 7 के बाद मालो 8 भी होगता, तो अब 10 की जगरे 11 हो गई, 11 हो गई, तो odd हो गई, तब हमें काफी आराम हो जाता, देखो 2, 2, 4, 1, 5 इस तरफ हो गई, और 2, 2, 4, 1, 5 इस तरफ हो गई, बीच में ही अंकल बचे 4, है न, बीच में, तब देखें, जब number of observations odd हो जाती ही, तो उस case में, जब number of observations odd हो जाती ही, तो central value हमें मिल जाती है, जब number of observations even होती ही, तो कोई central value नहीं होती है, दो-दो को हम लोग को लेना पड़ता है, और उनका average ले लेते हैं, ठीक है, तो उस case में formula क्या हो जाएगा, आप देखो, 11 का half आप करेंगे, तो शाड़े 5 आजाएगा, लेकिन हमें 5 तक पहुंचना है, तो हम लोग क्या करें, बताईगे, तब formula हमारा क्या बनेगा, बुली बहुंचना, न-1 by 2, तब हमारा जो median का formula even में बन जाएगा, वो हो जाएगा, कोई odd में क्या formula बनेगा, वो बनेगा, n-1 divided by 2, n-1 divided by 2th observation, यहाँ पर formula आसान है, एकिन है, यहाँ पर formula के वल इतना ही है, n-1 by 2th observation, odd में यह, और even में यह, n by 2th observation, प्लस n by 2 plus 1th observation, यह ध्यार रखियेगा, यहाँ पर पूरी लंगी लाइन है, और यहाँ पर यह लाइन बीची में, तो ऐसा आप मतलिक लीजेगा, n plus 1 divided by 2, तो फिर ग्रपड हो जाएगा, ठीक है, तो हम लोगों ने median के दोनों formula जान लिये, mood को जान लिया, कि mode अपने हाँ में क्या होता है, most popular होता है, ठीक है, तो क्या याद रखना, mean average होता है, median central observation होता है, mood most popular होता है, तो अपना ये जो question था, ठीक है, यहाँ पर ये सब तो बाद की बाते हैं, ये जो question था, उसका increasing order ये है, उसके बाद mean आपने लिकाला क्या, 3.9, और median आपने क्या निकाला, 3.5, और mode क्या निकाला, 3, तो mean क्या है, average, median क्या है, central observation, या average of central observations, और mode क्या हो जाएगा, most popular observation, ठीक है, तो इस तरह से mean, median, mode में हम लोगों ने difference, similarity, सब कुछ समझ लिया, अब देखिए बच्चों, एक यहाँ पर गड़बड़ी हो चुकी है, क्या, फिर से मैं वो उस बात को कहता हूँ, जैसे increasing order में हमने एका 7, और 7 के बाद 8 भी होता, और number of observations 11 होती, तो यहाँ पर जो central value होती, वो होती 4, तो 4 जो है, वो कितनी, 1, 2, 3, 4, 5, 6th value है, और total कितने 11, तो 11 प्लस 1, 12, divide by 2 करते तो 6 आता, तो यह बच्चों ने गलत बताया था, थोड़ा सा मैं सही कर देता हूँ, odd में formula होता है, n प्लस 1 बाइ 2, प्लस होगा बच्चों यहाँ पर, और even में formula थोड़ा कठेन होता है, n बाइ 2th observation, प्लस n बाइ 2 प्लस 1th observation, तो इसको correct कर लिए, और काफी बच्चों को यह चीज़ पहले से भी आती होगी, यह बहुत high-five concept नहीं है, अब लेकिन आगे की classes में हम लोग class interval वगेरा अच्छे से पढ़ेंगे हैं, class में class interval पढ़ेंगे, so अब हम लोग इस class को wrap up,